अगर तुमने boards 2024 के लिए अभी तक कोई भी पढ़ाई नहीं करी है तो इस वीडियो का एक सेकंड भी मिस मत करना। मैं इस वीडियो को बहुत ही शॉर्ट एंड क्रिस्प बनाने की कोशिश करूंगा और इस वीडियो में मैं तुम्हें जीरो से लेके हीरो की पूरी स्ट्रैटेजी बताऊंगा, कैसे तुम अपने सिलेबस को भी कंप्लीट कर सकते हो और साथ ही में इतने क्वेश्चन भी प्रैक्टिस कर सकते हो ताकि तुम एग्जाम में मैक्स टू मैक्स स्कोर कर पाओ। मुझे पता भी काफी लेट हो गया है, चीजें इंपॉसिबल लग रही होंगी, बट राइट now मैं एक ऐसे प्लान के साथ आया हूं कि यही चीजें तुम्हें पॉसिबल लगना शुरू हो जाएंगी। तो वीडियो का एक भी सेकंड मिस मत करना। बिफोर मूविंग अहेड आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, इस वीडियो का लाइक टारगेट है 1500 लाइक्स का, और कम से कम अपने 10 से 15 दोस्तों में इसको शेयर जरूर करना, अपने स्कूल के व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करना, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों की मदद हो पाए और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंचे। साथ ही में make sure to subscribe and press the bell icon, क्योंकि अब कंटेंट की बारिश होने वाली है। अब तुम्हारे भैया फ्री हो चुके हैं अपने यूनिवर्सिटी एग्जाम से, तो yes now we are going to kill this boards 2024। तो बिना ज्यादा वक्त गवाए सीधा आते हैं हमारे प्लानर पे। हमारे boards 2024 में काफी सारे चेंजेस हैं जो कि हमारे बाकी के बोर्ड से थोड़े से डिफरेंट थे। 2023 तक के बोर्ड्स के पैटर्न से अब जो 2024 का बोर्ड्स का पैटर्न होने वाला है वो काइंड ऑफ डिफरेंट है because of the increase number of competency based questions, HOTS questions और थ्योरेटिकल क्वेश्चन। ये सभी मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूं कि आपको एक ऐसे स्मार्ट प्लान की तरह से मैं आपको पढ़ाई करने के तरीका बताऊंगा ताकि आप इन सभी को आराम से टैकल कर पाओ। तो देखो, सबसे पहले एक 45 डेज का मैं रोड मैप बना रहा हूं जो कि हमारे DECEMBER से लेके हमारे जनवरी 15 तक चलेगा। इसके बाद भी हम लोग बताएंगे कि आपको क्या-क्या करना है जनवरी 15 के बाद, पर जनवरी 15 मैंने इसलिए लिया है क्योंकि तब तक मैं आपके प्रैक्टिकल, वाइवा ये सब काफी जोरों शोरों से आ जाएंगे, तो आप अपना ध्यान जो है आपको बोर्ड से हटाना पड़ जाएगा, जिस वजह से ये पूरा का पूरा रोड मैप आपका मैंने इस हिसाब से बनाया है। और हाँ, जिनके भी प्री बोर्ड्स वगैरह चल रहे हैं या आने वाले, प्लीज़ उस प्री बोर्ड्स को बस एक 3 घंटे का स्कूल जाने का टाइम की तरह रखो और बाकी जितने भी टाइम है उसको बिल्कुल इस रोड मैप पे आप फोकस करो, क्योंकि अभी तक आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है। देखो यार, सबसे पहले बता दूं कि आपको इस वाले में हम लोग 0 टू 100 सिलेबस कैसे कंप्लीट करना है 45 डेज में वो भी बता रहे होंगे। साथ ही में आपको क्वेश्चन कौन से प्रैक्टिस करने और रिवीजन और टेस्टिंग कैसे करनी है, ये सारी बातें हम लोग इस वीडियो में कर रहे होंगे। सबसे पहले आ जाते हैं सिलेबस कंप्लीट पे। सिलेबस कंप्लीट पे किन चीज़ों का ध्यान है जो हमें अभी रखना होगा और किन चीज़ों का ध्यान है जो हमें नहीं करना है, ठीक है। सबसे पहले डूज पे आ जाते हैं। सबसे पहले तो अपना थ्योरी प्रायोरिटी है। क्यों? क्योंकि जो हमारा नया कॉम्पिटेंसी बेस्ड पैटर्न है, अगर आप इसके क्वेश्चन देखोगे तो ये काफी डीप डाइव इनटू थ्योरी है, काफी ज्यादा आपको थ्योरी के अंदर लेके जाएगा ये, तो इस वजह से अपनी थ्योरी प्रायोरिटी है। तो पूरा का पूरा टाइम क्वेश्चन सॉल्विंग, न्यूमेरिकल्स बनाने में नहीं लगाना, थ्योरी पे अपना मिनिमम 85% ऑफ द टाइम आपको देना है। साथ ही में आपको क्वेश्चन जो है वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाने हैं, 3 से लेके 5 साल के मैक्स लगाने हैं, उससे पीछे नहीं जाने की जरूरत है। स्पेशली 2019 और 2023 ये तो आपको करना ही करना है, क्योंकि 2019 के Physics का अगर आप पेपर उठा के देखोगे काफी ज्यादा थ्योरेटिकल था और 2023 का भी पेपर काफी ज्यादा बढ़िया और अच्छा पेपर था। तो 2019 और 2023 के आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हर सब्जेक्ट वाइज लगाने ही लगाने हैं, इररिस्पेक्टिव ऑफ कि आप किस क्लास में हो, आपका कौन सा स्ट्रीम है। साथ ही में आपको लेक्चर जो है वो आपको वीडियोस से देखने हैं और बुक आपको सिर्फ Chemistry या फिर class 10th के जितने भी सब्जेक्ट है उसके लिए फॉलो करना होगा।
ऐसे ही साइड से। बाकी मैं आपको भी रिकमेंड करूंगा कि बुक को सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी के क्वेश्चन लगाने के लिए यूज करना है, बुक से आप पढ़ाई नहीं कर पाओगे, ये बात एकदम बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। अगर मैं आ जाऊं डोंट पे तो रशिंग नहीं करनी है, थ्योरी जो है वो डिटेल्ड देखेंगे, ठीक है, डिटेल्ड थ्योरी हमें देखनी है। रश करके वन शॉट देख के काम नहीं होगा, अनडिटेल्ड थ्योरी और डिटेल्ड थ्योरी की तरफ जाना है और अनडिटेल्ड थ्योरी को हम लोगों को अभी हटाना है। साथ ही में टोटके वाले क्वेश्चन को एक बिग नो है, आपको जो नौ सौ निन्यानवे, तीन सौ पंचानवे और चार सौ ग्यारह और क्या क्या दामों में अगर क्वेश्चन पेपर मिल रहे हैं कि इसके साठ क्वेश्चन कर लो, इसमें से तीस लड़ जाएंगे, छोड़ दो, सब स्कैम है, सब फ्रॉड है, एकदम क्लियर भाषा में बता रहा हूँ। साथ ही में ज़्यादा क्वेश्चन नहीं लगाने, ऐसा नहीं कि पाँच सौ छः सौ क्वेश्चन लेके बैठ गए, क्योंकि अपने पास उतना टाइम नहीं है। शॉर्ट एंड क्रिस्प क्वेश्चन लगाएंगे और सही जगह से क्वेश्चन लगाएंगे। अब देखो, एक बहुत बड़ी रियलिटी ये है कि आप चाहे कितनी भी पढ़ाई कर लो, आपका पूरा का पूरा पढ़ाई पानी में भी जा सकता है और उसका रीज़न हो सकता है कि आप सही क्वेश्चन ना लगाओ। जब तक आप एक अच्छे अमाउंट पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और क्वेश्चन बैंक्स नहीं लगाते, एक सही और क्रिस्प डिटेल्ड क्वेश्चंस नहीं लगाते, तब तक आपकी जो ये सारी मेहनत है वो सब के सब बर्बाद चली जाएगी, क्योंकि आपका जो मेहनत है वो पूरा पूरा थ्योरी वगैरह पे आप लगा दोगे, पर कैसे क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में आप वो अगर नहीं समझोगे तो आप पढ़ के भी उन क्वेश्चंस को नहीं कर पाओगे जो आप एक्चुअली में बना के आ पाते हैं। इन सभी चीज़ों के सॉल्यूशन के लिए तुम्हारे भैया बहुत ही मुश्किल से ढूंढ के लाए हैं मार्केट से one of the best book, जो कि है हमारे शिवदास के बुक्स। ये जो बुक्स है ये ना ही सिर्फ क्वेश्चन है इसमें, ना ही सिर्फ इसमें पास्ट सेवन ईयर क्वेश्चन है, बल्कि पास्ट सेवन ईयर्स के अलावा इसमें आपके बोर्ड्स के पेपर्स है जो भी पिछले आ रखे हैं, और साथ ही में सैंपल पेपर्स भी है। यानी कि जो ये इतनी पतली सी मोटी सी जो भी आप बोलो ये बुक है, इसमें ना ही सिर्फ आपको सैंपल पेपर है बल्कि पास्ट ईयर के बोर्ड पेपर भी है और पास्ट सेवन ईयर के सारे क्वेश्चन भी है। इसका अभी कॉम्बो ऑफर चल रहा है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, और इसके फीचर बस इतने ही नहीं है बल्कि इसमें लेटेस्ट सीबीएसई सैंपल पेपर है आपके जो दिए गए थे दो हज़ार चौबीस के, वो सॉल्व्ड है। इसमें छब्बीस क्वेश्चन पेपर्स दिए गए हैं, साथ ही इसमें पाँच प्लस पाँच सैंपल क्वेश्चन पेपर दिए गए हैं फुल्ली सॉल्व्ड, और इसके अलावा इसमें fifteen plus solve previous year question दिए गए हैं, और ये बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न पे है। इसमें आपको सारे तरह के क्वेश्चन जो इस बार सीबीएसई में आ सकते हैं, कॉम्पिटेंसी बेस्ड, हॉट्स बेस्ड, सारे क्वेश्चन आ सकते हैं। ये जो है आपको सारे सब्जेक्ट का जो कॉम्बो है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, आप वहां से इसको परचेज कर सकते हो। जाओ फटाफट, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, बेस्ट डिस्काउंट रेट के साथ अभी आपको मिल सकता है काफी कम समय के लिए। फटाफट जाओ और अपना ये शिवदास का बुक ऑर्डर कर लो। तो चलो गाइज, अब आ जाते हैं हम लोग अपने टाइम टेबल पे। अब टाइम टेबल को मैंने दो चरणों में बांटा है, एक अपना DECEMBER फर्स्ट से लेकर फोर्थ वीक का और एक अपना जनवरी का टाइम टेबल, ठीक है। ये दो दो अलग तरीके के टाइम टेबल होंगे। इनफैक्ट मैंने आगे डेली टाइम टेबल भी इसमें बताया इस स्लाइड्स में, जो कि आप देखोगे। लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि आपको DECEMBER फर्स्ट वीक से फोर्थ वीक में आपके सेवेंटी परसेंट सिलेबस आपके खत्म हो रहे होंगे, जिसमें कि आप ईजी टू मॉडरेट चैप्टर कर रहे होंगे और आप सिर्फ क्वेश्चन बैंक लगा रहे होंगे, जो कि मैंने भी आपको बताया शिवदास के क्वेश्चन बैंक। अब देखो मैं आपको बता देता हूं एकदम क्लियर, ये सेवेंटी परसेंट सिलेबस कैसे ईजी टू मॉडरेट में कवर अप हो जाएंगे भैया।
कोई भी सा सब्जेक्ट मैंने बहुत अच्छे से एनालाइज किया है, ये एक अप्रोक्सीमेट वैल्यू ऑब्वियसली, तो मैंने कोई सा भी सब्जेक्ट एनालाइज किया, उसमें मैंने एक चीज़ बहुत ही ध्यान से देखी है कि सब्जेक्ट्स में जो easy to moderate level chapter है वो आपके 70% सिलेबस है, जो थोड़े हार्ड और डिफिकल्ट हो सकते हैं आपके लिए क्योंकि आप नया नया स्टार्ट कर रहे हो, वो मात्र 30% है। अब काफ़ी बच्चे बोलेंगे भैया कि मैथ्स में जैसे कि डिफरेंशिएशन है वो ईजी लगता है लेकिन इंटीग्रेशन आपको टफ लगता है। आपको बिल्कुल उसी हिसाब से बांटना है। जैसे इस वाले पार्ट में मैं डिफरेंशिएशन घुसाऊंगा कैलकुलस से और इसमें मैं इंटीग्रेशन घुसाऊंगा। जिनको नहीं समझ में आता कि क्या टफ है क्या हार्ड है, क्योंकि उन्होंने कभी देखा ही नहीं है, कभी ऐसे बुक को सूंघा ही नहीं है, तो उनको मैं बता दूं कि आप लोगों को कुछ नहीं करना, आप लोग बेसिकली सिंपल ये रूल रखो, जाना सीबीएसई के साइट से सिलेबस डाउनलोड करना, सिलेबस डाउनलोड करके उसमें देखना नंबर ऑफ पीरियड्स कितने कितने आ रहे हैं, नंबर ऑफ पीरियड्स के हिसाब से तुम जज कर सकते हो कि किसमें कितना ज़्यादा टाइम लगेगा, कौन ज़्यादा डिफिकल्ट है, और साथ ही में प्रायोरिटाइज कर सकते हो मार्क्स के अकॉर्डिंग, क्योंकि उसमें बगल में लिखा रहता है कि इस चैप्टर से आपको कितने मार्क्स के क्वेश्चन मिल जाएंगे, जो कि एक मोटा मोटी ब्लूप्रिंट होता है। ठीक है, दिसंबर DECEMBER फोर्थ वीक तक जब हम लोग ये 70% कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद अपन जनवरी फर्स्ट से फिफ्टींथ जनवरी रेस्ट 30% सिलेबस कंप्लीट करेंगे, जो कि कंपेरेटिवली थोड़े हार्ड होंगे, थोड़े डिफिकल्ट हो सकते हैं। ज़रूरी नहीं है क्योंकि आप यहाँ पर जो है ये सीढ़ियों को ऐसे चढ़ते आ रहे हो तो ऊपर वाली सीढ़ी आपको डिफिकल्ट नहीं भी लग सकती है, इसीलिए मैंने easy to moderate to hard चुना है, क्योंकि अभी मैं अगर डायरेक्ट तुमको बोलूँगा कि वेटेज वाले चैप्टर कर लो जो कि कंपेरेटिवली हार्ड होंगे, तो वेटेज वाले चैप्टर पर सीधा उतरोगे तो कुछ समझ में भी आना नहीं और टाइम बर्बाद होगा और रिजल्ट भी नहीं निकलेगा। हमारा मेन पर्सपेक्टिव है रिजल्ट निकालना। अब बात आती है कि क्वेश्चन बैंक लगाने हैं उसके बाद और Sample paper दोनों लगाने हैं आपको जनवरी में। जैसे जैसे चैप्टर कंप्लीट होते जाएंगे आपको क्वेश्चन बैंक तो लगाने ही है जैसे आप पहले लगा रहे थे, साथ ही में आपको Sample पेपर्स भी लगाने हैं। अब तो बात करें Sample पेपर्स और क्वेश्चन बैंक साथ में, तो मैंने ऑलरेडी अभी थोड़ी देर पहले बताया था शिवदास के बारे में, जिसमें कि आपके question bank, sample paper, past seven years सब कुछ दे रखे हैं, आप वहां से मंगा सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। अब आ जाते हैं डेली के टाइम टेबल पे। अब देखो यहाँ पर एक्स वाई जी कौन से चैप्टर्स है। एक्स चैप्टर है जो टफ टू अंडरस्टैंड है। अब ये बच्चे, किस बच्चे के लिए मैथ्स हो सकता है, कुछ बच्चों के लिए chemistry हो सकता है, कुछ बच्चों के लिए Physics हो सकता है, कुछ बच्चों के लिए अकाउंट्स, बीएसटी, इको हो सकता है, कुछ बच्चों के लिए, तो ये टोटली सब्जेक्ट टू मैटर है कि आपको कौन सा टफ टू अंडरस्टैंड है जो आपको नहीं समझ में आता, आपके लिए कौन सा मॉडरेट है दो, ये इस हिसाब से आपको रखना पड़ेगा। तो जो सब्जेक्ट जिसमें आपको ज़्यादा डिफिकल्टी आती है, आप इजीली अंडरस्टैंड नहीं कर पाते हो, कैच नहीं कर पाते हो, उनको आप डेली करो। और इसको एक्स को आप प्रैक्टिस वाले जितने भी है या टोटल न्यूमेरिकल जितने भी आपके सब्जेक्ट होते हैं उस पर भी लगा सकते हो, जैसे कि मैथ्स और अकाउंटेंसी। ये एक ज़्यादा अच्छा और बढ़िया मेथड है जो मैं भी यूज़ कर सकता करता था। हर दिन मैं इसमें क्या करता था कि मैं मैथ्स लगाता था हर दिन और अल्टरनेट डेज पे मैंने दूसरे रखे थे, ठीक है। अब ये वाई तीन बार आ रहा है लेकिन जेड चार बार आ रहा है भैया, सिंपल है। अगर chemistry इजी है तो उसको वाई में डाल दो, अगर chemistry टफ है तो उसको जेड में डाल दो। ये टोटल तुम्हारे लिए। लेकिन ये जो है ये तुम्हारा सिर्फ टू वीक का टाइम टेबल होगा, जो DECEMBER के पहले दो वीक आप पढ़ोगे, यानी कि अभी से लेकर चौदह दिन तक जो आप पढ़ोगे उसमें आपको बस ये टाइम टेबल फॉलो करना है। जैसे ही चौदह दिन होगा, जैसे ही आपको आदत लग जाएगी पढ़ने की, जैसे ही आपके पास ज़्यादा टाइम मिलेगा, क्योंकि अभी स्कूल्स में भी बहुत सारा काम वाम हो रहा है, जाना वाना पड़ रहा है, इसलिए मैंने चौदह दिन तक ये डिले रखा है। चौदह दिन के बाद आपका जो टाइम टेबल होगा जिसमें कि आपको एक्स वाई जी तीनों सब्जेक्ट को डेली पढ़ना होगा। पर भैया इंग्लिश और एक्स्ट्रा सब्जेक्ट का क्या होगा? तो मैंने यहाँ पर ए लैंग्वेज और बी एक्स्ट्रा सब्जेक्ट के लिए एक चीज़ रखी है कि ये जो आपके है ये आप last twenty days from exam, फरवरी पंद्रह से मेरा एग्जाम चल रहा है, मैं जनवरी पच्चीस को बैठूंगा ये पढ़ने। ये दस से पंद्रह दिन इनफ है, इसमें स्कोर करना आसान है, ये थ्योरेटिकल होते हैं, इसमें न्यूमेरिकल का कोई उतना कॉन्सेप्ट होता नहीं है, तो आप इसको ईजिली कैचअप कर सकते हो। पर ये मेन थ्री सब्जेक्ट्स पे आपको पूरा का पूरा फोकस देना है। इवन आप आगे भी जाओगे तो आपके जो बोला जाता है कोई भी कंपटीशन में, कोई भी कॉलेज में कि मैथ्स physics chemistry में या जो भी तुम्हारे मेन थ्री सब्जेक्ट है अकाउंट्स बी एस टी को, उसमें सिक्सटी अबव चाहिए, तो ये आपका मेजर फोकस होना चाहिए। ये आपके स्कोरिंग हो गए जो आपके ओवरऑल परसेंटेज को बढ़ाने में आपकी मदद करेंगे, ठीक है। अब आते हैं रिवीजन पैटर्न पे। दो त, तीन तरह का रिवीजन पैटर्न हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। सबसे पहला तो डेली रिवीजन, जैसे मान लो आज मंडे है और आज मैंने कोई चीज़ों को पढ़ा है, ठीक है, तो ट्यूसडे को जब भी मैं अपनी पढ़ाई स्टार्ट करूंगा तो मंडे को मैंने जितनी चीज़ें पढ़ी थी उससे गो थ्रू कर लूंगा, पन्ने पलट लूंगा, देख लूंगा कि क्या पढ़ा था तीस से पैंतालीस मिनट, और ये भी देख लूंगा कि क्या समझ नहीं आ रहा। अगर कोई ऐसा पॉइंट या कुछ ऐसा लिखा हुआ है जो कि मेरे को क्लिक हो रहा है कि अच्छा ये तो मेरे को समझ ही नहीं आ रहा है कि ये क्या चीज़ है, तो मैं उसकी थोड़ी सी पाँच मिनट में या कोई भी शॉर्टकट वीडियो तीन चार मिनट वाली उसकी देख के थोड़ा एक बार रिमाइंड कर लूंगा। बेसिकली एक रिकैप होगा, ठीक है। उसके बाद आता है वीकली, जो कि आप हर संडेज को तीन से चार घंटे करोगे, जो भी आपने पूरे वीक में पढ़ा है, ये कि अपना पाँच छः वीक का अपना प्रोसेस है पूरा, ठीक है, छः वीक का प्रोसेस। तो छः रिवीजन ये चलेंगी, छः रिवीजन पैटर्न आएगी, सिक्स रिवीजन पैटर्न जिसमें कि आप डीप डाइव करोगे, आपने जो पढ़ा है आप उसको याद भी करोगे, कुछ चीज़ें याद है, कुछ रिमेम्बरेंस की चीज़ें हैं, कुछ चीज़ें हैं जो कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आया है, उसमें थोड़ा डीप डाइव करेंगे, उसके अंदर जाएंगे, पता करेंगे कि एक्चुअली में पढ़ना क्या था, ठीक है। और उसके बाद उसके बाद आप नेक्स्ट वीक का गो थ्रू भी करोगे कि अगले वीक जो भी आपके चैप्टर्स आपके लाइंड अप है कि ये ये मेरे को कवर अप करने हैं, एक बार उसका कोई भी पंद्रह मिनट बीस मिनट का वन शॉट, एक क्विक रिकैप, एक क्विक रिवीजन, कोई भी वीडियो देख लेंगे, ताकि एक पता चल जाए, कुछ टर्म समझ में आ जाए जब मैं पढ़ने बैठूँ तो हाँ कि ये ये ये, ये मैंने देखा था पहले, ठीक है। एक होगा आपका quick style revision, question style revision. Question style revision में क्या करना है आपको कि थ्योरेटिकल और न्यूमेरिकल दोनों प्रकार के क्वेश्चन आपको बनाने हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से, और उन क्वेश्चन के थ्रू आप रिवाइज करोगे। जैसे मान लो मेरे को एक क्वेश्चन आ गया ऐसा कुछ जो कि मेरे को एक्चुअल में पता है, उसका सॉल्यूशन देखो, उसका आंसर पढ़ोगे तुमको लगेगा कि हाँ ये मैंने पढ़ रखा है, पर क्वेश्चन समझ नहीं आएगा। बस वही रिलेवेंसी के लिए तुमको क्वेश्चन रिवीजन करना ही पड़ेगा, जिससे कि तुम वो रिलेवेंट हो पाओ कि हाँ अगर मेरे को क्वेश्चन में ये पूछ रहा है तो आंसर में मेरे को ये वाला लिखना है, ठीक है। क्योंकि आपका जो क्वेश्चन होगा वो कभी डायरेक्ट जनरली नहीं आता है ट्वेल्थ में कि हाँ इसका आंसर कर दो, नहीं, वो आपको जाना पड़ेगा। टेंथ में ये चीज़ उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ट्वेल्थ में ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि आपको क्वेश्चन स्टाइल रिवीजन करनी होगी, क्वेश्चन से गो थ्रू होना पड़ेगा कि किस प्रकार के क्वेश्चन पहले आ रखे हैं और उसका आंसर्स क्या था, क्योंकि आपको आंसर आ रहा होगा, आप क्वेश्चन ही नहीं समझ पाओगे कि आंसर क्या करना है, जनरली ये होता है, ठीक है।
लास्ट में आते हैं क्वेश्चन पे। क्वेश्चन आप चार तरह के करोगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप लिमिटेड करोगे, टॉपिक वाइज करोगे, और वही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करोगे जो कि आपके मोस्ट रिपीटेड है, ठीक है। यही सब क्वेश्चन जो है आपको ये शिवदास की बुक जो है ये प्रोवाइड कराती है, जिसमें कि आपके सिर्फ और सिर्फ वही क्वेश्चन रहते हैं जो एक्चुअली इंपॉर्टेंट है। फालतू के क्वेश्चन इसमें नहीं अवेलेबल है। कॉम्बो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है कॉम्बो पैक का। साथ ही मैं बता दूं कि इसके साथ आप एनसीईआरटी के इंटेक्स्ट करोगे, एग्जाम्पल करोगे और एक्सरसाइज करोगे इन Chemistry जैसे सब्जेक्ट, ठीक है। सिर्फ एक्सरसाइज आपको करना है फॉर Physics, Physics के लिए आप सिर्फ एक्सरसाइज करो। मैथ्स के लिए आपको इसका एग्जाम्पल और एक्सरसाइज दोनों करना है, क्योंकि मैथ्स तो भाई प्रॉपर क्वेश्चन बनाने का ही टाइम है, तो उसमें एनसीईआरटी बनाओ और साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बनाओ। सैम्पल पेपर्स जो है ये सारे सब सारे चैप्टर खत्म होने के बाद ही करना। और सैम्पल पेपर्स का तुम्हारा जो मेन स्केड्यूल चलने वाला है वो चलने वाला है जनवरी पंद्रह से लेके फरवरी पाँच या छः तक। इसमें तुमको सैम्पल पेपर बनाना है। अगर तुम इस प्रॉपर पैटर्न को फॉलो कर लोगे ना, मेरी बात एकदम ध्यान से सुनना, ये प्रॉपर पैटर्न फॉलो करने से मैं गारंटी देता हूं कि तुम बहुत आगे निकल जाओगे, कहीं फंसोगे नहीं। बस अगर तुम में है कि हाँ तुम इसको फॉलो कर सकते हो। देखो ऑलरेडी तुम्हारी नैया डूबी हुई है, अभी कोई नहीं आएगा बचाने। मैं खड़ा हूँ, मैं फरवरी पंद्रह क्या, मैं एग्जाम के बाद भी खड़ा रहूँगा, ठीक है, क्योंकि कुछ बच्चे होंगे जिनका कंपार्ट भी लगेगा जो इन सब चीज़ों पर ध्यान नहीं देंगे। तो उन सभी सिचुएशन के लिए मैं यहाँ पर हूँ, I am standing here. बस एक एक्सपेक्टेशन है तुमसे छोटी सी कि प्लीज़ अपना पूरा कंसंट्रेशन और अपना पूरा दिमाग उस तरफ दो। That's all I need from you, ठीक है। क्योंकि देखो एक चीज़ है ना कि all you need is to begin. तुमको, तुम स्टार्ट कर दोगे ना, हो जाएगा, ठीक है। All you need to do is begin. तुम स्टार्ट कर दो, हो जाएगा। तुम स्टार्ट करो, तुमको ले जाना आगे मेरा काम है, लेकिन जब तक तुम नाव में नहीं बैठोगे, मैं नाव चला रहा हूँ, तुम नाव में बैठोगे नहीं, मैं लेके नहीं जा पाऊंगा आगे। सिंपल सी बात है। अगर तुम नाव में बैठोगे ही नहीं तो मैं नहीं लेके जा सकता, लेकिन अगर तुम नाव में बैठ जाओगे तो नाव चलाने का काम मेरा है। तुम बस हाथ दिए रहना, तुम बस साथ दिए रहना, ऐसा ही समझो। सिंपल में थोड़ा राइमिंग कर रहा है, थोड़ा क्रिंज लग रहा है, बट हाँ जो है यही है। फिर तुम लोगों से लास्ट में एक ही रिक्वेस्ट रहेगी कि इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों में शेयर करो, हर किसी को शेयर करो और सबको बोलो लाइक करने, सब्सक्राइब करने, चैनल पे आने, क्योंकि अब मेरा काम है कि मैं उन बैक बेंचर्स को टॉप बना दूं जो बैक बेंचर शायद अभी तक मस्त मजे मार रहे होंगे, ठीक है। अब काम है मेरा टॉप बनाने का, मस्त रजाई कंबल लेके मेरे साथ बैठ के पढ़ो, निकलवा देंगे, इसकी गारंटी है, ठीक है। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, बाय, टेक केयर, पीस। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।